हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? एक बार फिर से हमारे YouTube channel law education GK में आप सभी का हार्दिक स्वागत करते हैं। आइए दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे यदि कोई व्यक्ति इंटरनेट पर भय दिखाकर अनुचित काम करवाता है तो वह किस धारा के तहत दोषी होगा। सोशल मीडिया पर अगर वह आपको कोई अनुचित काम करने के लिए कोई काम करवाता है, कोई भय दिखाकर, तो आप उसके खिलाफ किन धाराओं के अंतर्गत मुकदमा दर्ज करेंगे, आपको इस वीडियो के अंदर पूरी जानकारी मिल जाएगी। दोस्तों, उद्दीपन उद्दापन IPC की धारा 383 से लेकर 389 तक है। उद्दापन संबंधित अपराधों के बारे में है, जो कि मैं आज IPC की धारा 383 और 384 के बारे में जानकारी दूंगा और बारी बारी से इसके अन्य धाराओं के बारे में मैं वीडियो बनाता रहूँगा। तो आशा करते हैं कि वीडियो आपको बहुत ही अच्छी लगेगी। इस वीडियो को पूरा देखिए, एंड तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। दोस्तों, आज हम जिस अपराध के बारे में जानकारी देंगे वह आम जनता को जानना बहुत ही ज़रूरी है। सभी व्यक्ति की ज़िंदगी में जैसी घटनाएं घटी रहती हैं कि कोई भी व्यक्ति छोटी-छोटी बातों पर धमकी देता है या भय दिखाता है, किसी बात का दबाव डालता है और व्यक्ति धमकी, दबाव या भय आदि से परेशान हो जाते हैं, डर जाते हैं। परंतु जो व्यक्ति ऐसा कार्य करता है वह बहुत ही गंभीर अपराध कारित करता है। भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा 383 की परिभाषा पर गौर करें अगर हम, तो इस धारा में हम आपको उद्दापन के अपराध की परिभाषा सिर्फ देंगे। उद्दापन का अपराध क्या है जानिए। इस किसी व्यक्ति से जबरन वसूली करना, पैसे ऐंठना, भय दिखाकर संपत्ति लेना, भय दिखाकर अनुचित कार्य करवाना, जैसे जबरदस्ती हस्ताक्षर करवाना, कोई भी जरूरी दस्तावेज को लेना, ईमेल या सोशल नेटवर्किंग पर आपत्तिजनक पोस्ट को शेयर करना, शेयर करने का भय दिखाना, पैसे या रिश्वत ना देने पर किसी व्यक्ति के काम को रोकने की धमकी देना आदि उपरोक्त बातें उद्दापन के अपराध के अंतर्गत आती हैं। दोस्तों, इस अपराध की जो परिभाषा है उसके अनुसार कोई भी व्यक्ति किसी से अगर जबरन वसूली करवाए, पैसे ऐंठे, भय दिखाकर संपत्ति ले, भय दिखाकर कोई अनुचित कार्य करवाए, जैसे ज़बरदस्ती हस्ताक्षर, कोई भी ज़रूरी दस्तावेज को ले ले, ईमेल या सोशल नेटवर्किंग पर आपत्तिजनक पोस्ट शेयर करने की धमकी देकर कोई कार्य करवाए, पैसे या रिश्वत ना देने पर धमकी दे कि मैं या फला कार्य आपका नहीं करूँगा, तो यह बातें उद्दापन के अंतर्गत आती हैं। आइए उद्दापन के आवश्यक तत्वों के बारे में हम समझें।
दोस्तों, नंबर एक, किसी भी प्रकार का नुकसान, क्षति पहुँचाने का भय उत्पन्न करना, यानी कि आपके किसी कार्य को नुकसान करने के लिए कोई आपको धमकी दे तो वह उद्दापन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण तत्व माना जाता है। नंबर दो, बेईमानी का उद्देश्य होना, मतलब जो भी कार्य हो उसके अंतर्गत बेईमानी जरूर आए, छल कपट जरूर आए। और नंबर तीन, इसमें व्यक्ति चल अचल संपत्ति दोनों लेने के लिए भय दिखा सकता है, यानी चाहे वह चल संपत्ति हो चाहे अचल संपत्ति हो, वह लेने के लिए भय दिखा सकता है। उल्लेखनीय बात यह है कि वर्तमान में अपराध कंप्यूटर द्वारा धमकी भरे ईमेल भेजकर संपत्तिधारी व्यक्ति को चोट कारित करने का संपत्ति लेना भी एक अपराध माना गया है। जैसे इस समय कंप्यूटर पर धमकी भरे ईमेल भेजकर कोई संपत्तिधारी व्यक्ति को चोट पहुंचाने का भय दिखाकर संपत्ति लेना भी एक अपराध है, अथवा वेब जैकिंग को इसी धारा के अंतर्गत अपराध माना, यानी कोई वेब जैकिंग करता है तो वह इसी धारा के अंतर्गत अपराध माना जाता है। उदाहरण के तौर पर पुलिस अधिकारी ने एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया हो और उसे भय दिखाया कि अगर वह मांगी गई रकम नहीं देगा तो उसकी जमानत नामंजूर कर दी जाएगी। यहाँ पर पुलिस अधिकारी उद्दापन के अपराध का दोषी होगा। ठीक है, आइए नेक्स्ट देखते हैं। इसी प्रकार के एक और उदाहरण को हम समझें। श्रीमती चंद्रकला बनाम रामकिशन के वाद में एक स्कूल के प्रधानाचार्य ने अपने ही साथ पढ़ाने वाली महिला अध्यापक को अपने घर बुलाया, जहां वह अकेला रहता था। उसने उस महिला अध्यापक को धमकी दी कि वह तीन कोरे कागज पर अपने हस्ताक्षर करे, नहीं तो उसकी इज्जत लूट लेगा। उच्चतम न्यायालय द्वारा प्रधानाध्यापक को उद्दापन के अपराध का दोषी ठहराया। आप समझ गए होंगे उद्दापन का अपराध कब होता है, यानी कोई धमकी देकर आपसे कोई गलत कार्य करवा ले, जैसे आप फर्जी हस्ताक्षर करवा ले, आपको उपहत चोट का कारित करवाने की धमकी देकर कोई भी अनैतिक काम कराए, वह उद्दापन के अंतर्गत आता है। अब उद्दापन के अंतर्गत दंड क्या है? भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा तीन सौ चौरासी में उद्दापन के लिए दंड दिया गया है। साधारण उद्दापन के लिए तीन सौ चौरासी में दंडनीय है। किसी भी भांति के कारावास के लिए तीन वर्ष का कारावास और जुर्माना दोनों से दंडित किया जाता है। यानी साधारण उद्दापन के लिए सिर्फ यही तीन सौ चौरासी की धारा के अंतर्गत तीन वर्ष का कारावास हो सकता है। नोट, उद्दापन संज्ञेय एवं अजमानती अपराध होते हैं। यह किसी भी मजिस्ट्रेट द्वारा विचारणीय होते हैं, यानी इस अपराध में जमानत नहीं हो सकती है और यह किसी भी मजिस्ट्रेट द्वारा विचार किया जा सकता है। उद्दापन के लिए।